नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel true and details में। तो दोस्तों, यह हमारा सामान्य अध्ययन का प्रैक्टिस सेट सात होगा, जिसमें हम 25 महत्वपूर्ण प्रश्न को करवाएंगे और 25 में से आप कितने प्रश्न कर पाते हो वो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं दोस्तों। और उससे पहले प्रैक्टिस सेट छः में हमने जो आपसे सवाल पूछा था यानी कि एच डब्ल्यू, उसका भी जवाब हम आपको बताएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज का हमारा सामान्य अध्ययन का प्रैक्टिस सेट सात, जो कि आपके रेलवे एनटीपीसी और रेलवे ग्रुप डी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है दोस्तों, क्योंकि सारे प्रश्न हर किसी न किसी वर्ष में रेलवे एग्जाम में पूछा गया है। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे रक्षात्मक पदार्थ कहा जाता है? एक वसा को, दो प्रोटीन को, तीन विटामिन को, चार कार्बोहाइड्रेट को। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन विटामिन को। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ल्यूकोडर्मा डैश की बीमारी है। एक गले की, दो आंखों की, तीन त्वचा की, चार यकृत की। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन त्वचा की बीमारी है ल्यूकोडर्मा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। बीएमडी परीक्षण किया जाता है पहचान करने के लिए किसका? एक डेंगू की, दो एड्स की, तीन मलेरिया की, चार ऑस्टियोपोरोसिस की। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार ऑस्टियोपोरोसिस की। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। एक स्वतंत्र रूप से लटका हुआ चुंबक सदैव ठहरता है। एक पूर्व उत्तर दिशा में, दो उत्तर दक्षिण दिशा में, तीन उत्तर पश्चिम दिशा में, चार दक्षिण पश्चिम दिशा में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो दक, उत्तर दक्षिण दिशा में। याद रखिएगा दोस्तों उत्तर दक्षिण दिशा में। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य होता है। एक मैग्नीज डाइऑक्साइड, दो अमोनियम क्लोराइड, तीन गंधक का अम्ल, चार जिंक। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो अमोनियम क्लोराइड। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आर्किमिडीज का नियम निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? एक करंट और वोल्टेज से संबंध, दो समकोण त्रिभुज का नियम, तीन गुरुत्वाकर्षण का नियम, चार प्लवन का नियम। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार प्लवन का नियम। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्न में कौन रेडियो सक्रिय किरण हीलियम नाभिक के समकक्ष होता है? एक गामा किरण, दो बीटा किरण, तीन अल्फा किरण, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन अल्फा किरण। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। लेड पेंसिल में लेड का प्रतिशत कितना होता है? एक जीरो प्रतिशत, दो पैंसठ प्रतिशत, तीन सतहत्तर प्रतिशत, चार सौ प्रतिशत। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक जीरो प्रतिशत। लेड पेंसिल में लेड का प्रतिशत जीरो होता है दोस्तों। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित धातुओं में से सर्वाधिक हीन चालक कौन सा है? एक सिल्वर, दो स्वर्ण, तीन लोहा, चार सीसा। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार सीसा।
तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सी ए डी का क्या अर्थ है? एक computer yellow algorithm for design, दो कंप्यूटर एप्लीकेशन इन डिजाइन, तीन कॉम्पैक्ट एडिट डिजाइन, चार कंप्यूटर एडिट डिजाइन। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार computer aided design. C A D का अर्थ है दोस्तों यानी पूर्ण रूप है कंप्यूटर एडिट डिजाइन। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? एक चौदहवीं सदी में, दो तेरहवीं सदी में, तीन बारहवीं सदी में, चार पंद्रहवीं सदी में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक चौदहवीं सदी में हुई थी। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? एक अकबर के, दो शाहजहां के, तीन जहांगीर के, चार औरंगजेब के। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार औरंगजेब के। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। खिलाफत आंदोलन का आरंभ किया था एक अली बंधुओं ने, दो अबुल कलाम आजाद ने, तीन मोहम्मद अली जिन्ना ने, चार फखरुद्दीन अली अहमद ने। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक अली बंधुओं ने। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। किसके अंतर्गत कलकत्ता, मद्रास एवं बंबई के उच्च न्यायालय स्थापित किए गए थे? एक भारत सरकार अधिनियम 1909, दो भारत उच्च न्यायालय अधिनियम 1911, तीन भारतीय उच्च न्यायालय अधिनियम 1861, चार भारतीय उच्च न्यायालय अधिनियम 1865। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन भारतीय उच्च न्यायालय अधिनियम 1861 के अंतर्गत कलकत्ता, मद्रास एवं बंबई के उच्च न्यायालय की स्थापना किए गए थे। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। उपराज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? एक राष्ट्रपति, दो राज्यपाल, तीन प्रधानमंत्री, चार उपराष्ट्रपति। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक राष्ट्रपति। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। संविधान में संशोधन नहीं किए जा सकते हैं। एक संसद सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से, दो लोकसभा व राज्यसभा के साधारण बहुमत से, तीन जनमत संग्रह से, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा साफ लिखा हुआ दोस्तों ऑप्शन तीन होगा इसका आंसर, जनगत जनमत संग्रह से संविधान में संशोधन नहीं किए जाते हैं दोस्तों। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ था? एक उन्नीस सौ छियालीस, दो उन्नीस सौ सैंतालीस, तीन उन्नीस सौ पचास, चार उन्नीस सौ उनचास। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार उन्नीस सौ उनचास में। याद रखें दोस्तों उन्नीस सौ उनचास में। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पहली उदय एक्सप्रेस ट्रेन किन स्टेशनों के बीच चली? एक दिल्ली और कालका, दो चेन्नई और बेंगलुरु, तीन बेंगलुरु और कोयम्बटूर, चार चेन्नई और विशाखापट्टनम। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन बेंगलुरु और कोयम्बटूर के बीच चली थी। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
पृथ्वी को उसके काल्पनिक अक्ष पर घूमने को क्या कहते हैं? एक कक्षा, दो घूर्णन, तीन परिभ्रमण, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो घूर्णन। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्न में कौन सी पर्वत श्रृंखला विश्व में सबसे बड़ी है? एक हिमालय, दो काकेसस, तीन अलास्का, चार एंडीज। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार एंडीज। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तुर्की का राष्ट्रीय खेल है एक कुश्ती, दो घुड़दौड़, तीन हैंडबॉल, चार बास्केटबॉल। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक कुश्ती तुर्की का राष्ट्रीय खेल है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। राष्ट्रमंडल विदेश मंत्रियों की बैठक 2019 कहाँ हुई थी? एक दिल्ली में, दो लंदन में, तीन पेरिस में, चार चीन में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो लंदन में हुआ था। याद याद रखिएगा दोस्तों, राष्ट्रमंडल विदेश मंत्रियों की बैठक 2019 लंदन में हुई थी दोस्तों, याद रखिएगा। करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, पूछे जा सकते हैं। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। मोबाइल वाणी ऐप किस राज्य से संबंधित है? एक बिहार, दो झारखंड, तीन उत्तराखंड, चार मध्य प्रदेश। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक बिहार से संबंधित है दोस्तों, याद रखिएगा। जब गर्मी की समय आती है तो मई मई के महीने में मुजफ्फरपुर में ज़्यादा चमकी बुखार होता है, उसी के लिए ये मोबाइल वाणी ऐप को लॉन्च किया गया था बिहार सरकार द्वारा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ईएमआई का फुल फॉर्म क्या है? एक इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट, दो इंड मंथली इंस्टॉलमेंट, तीन इमरजेंसी मैनुअल इंस्टॉलमेंट, चार इक्वेटेड मैनुअल इंस्टॉलमेंट। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट। तो चलिए हम आखिरी प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा आखिरी प्रश्न, एफ आई आर आपके द्वार योजना किस राज्य से संबंधित है? एक बिहार, दो झारखंड, तीन मध्य प्रदेश, चार उत्तर प्रदेश। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन मध्य प्रदेश से संबंधित है दोस्तों। एफ आई आर आपके द्वार योजना मध्य प्रदेश से संबंधित है। तो चलिए दोस्तों, जो प्रैक्टिस सेट में हमने आपसे सवाल पूछा था उसका जवाब बता देते हैं। प्रश्न था दोस्तों, पचासवां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2018 किसे मिला है? तो दोस्तों इस जवाब का, इस सवाल का जवाब जो सोनम तिवारी और शिवम भारद्वाज ने दिया है, बहुत खूबसूरत तरीके तरीके से दिया है, जिसे पढ़ के मैं बहुत खुश हुआ। और इस जवाब, इस, इस सवाल का जवाब देने के लिए हम इन दोनों का शुक्रिया अदा करते हैं। बहुत खूबसूरत जवाब दिया था। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों अमिताभ बच्चन। याद रखिएगा दोस्तों अमिताभ बच्चन। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सॉरी, आज का जो प्रैक्टिस सेट का प्रश्न है वो देख लेते हैं क्या है।
प्रश्न है दोस्तों, सवाई मानसिंह स्टेडियम कहाँ स्थित है? ऑप्शन आपके सामने है, एक नई दिल्ली, दो कलकत्ता, तीन विशाखापत्तनम, चार जयपुर। तो दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर आपको पता है तो वो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं, और 25 में से आपने कितने प्रश्न किए हो वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और दोस्तों हर प्रश्न का हो सके तो डिटेल्स में कमेंट किया कीजिए, डिटेल्स में जा बताया कीजिए ताकि आपके दिमाग में वो फीड हो जाए। इससे क्या होता है दोस्तों कि आपको बहुत दिनों तक ये सवाल और आंसर उसका आपको याद रहता है, आप जल्दी भूलते नहीं हैं उसको। तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा आप उसको डिटेल्स में लिखकर कमेंट किया कीजिए। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आया होगा तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जितने भी मैं इस प्रकार का वीडियो डालता हूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुँचे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज तक के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।